नमस्कार, darsh news देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दक्षा प्रिया। तो पूरे देश भर में इन दिनों चर्चा सिर्फ EXIT POLL की हो रही है। कारण है कि चार तारीख को परिणाम आने हैं और इससे ठीक पहले कहां से कौन विजयी हो रहा है इसकी चर्चा हर जगह हो रही है। अगर एनडीए की बात करें तो एनडीए को मैक्सिमम जो सीटें हैं पूरे देश भर में वो मिल रही है। और अगर बात की जाए बिहार में तो बिहार में बत्तीस से लेकर पैंतीस सीटें एनडीए के खाते में जाने की आशंका जताई जा रही है। अब बिहार में जिस सीट की चर्चा सबसे ज्यादा हो रही है उस पर आज हम चर्चा करेंगे। जी हाँ, हॉट सीट माने जाने वाला hajipur और hajipur में chirag paswan उम्मीदवार जो कि लोकप्रिय नेता भी हैं, आज इसी सीट को लेकर चर्चा करेंगे और इसका EXIT POLL क्या कहता है वो हम आपको बताएंगे। इस बार पीएम नरेंद्र मोदी के हनुमान chirag paswan और उनकी पार्टी पर सभी लोगों की निगाहें हैं और इस बार लोकसभा चुनाव के नतीजे जो हैं वो चार जून को भी घोषित किए जाएंगे और नतीजे से पहले अलग-अलग मीडिया चैनल्स भी अपने सर्वे एजेंसियों की तरफ से EXIT POLL जारी कर रहे हैं। और आज तक की अगर बात की जाए, आज तक एक्सिस माई इंडिया के EXIT POLL के अनुसार chirag paswan की लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास को चार सीटें मिलने की उम्मीद है। वहीं hajipur सीट भी चिराग के खाते में जाने का अनुमान लगाया जा रहा है। इंडिया टीवी के EXIT POLL में लोजपा रामविलास को तीन से चार सीटें मिलने का अनुमान दिखाया जा रहा है। वहीं न्यूज 24 टुडेज चाणक्य का EXIT POLL भी chirag paswan के पक्ष में ही नजर आ रहा है। हालांकि कुछ चुनावी विश्लेषक chirag paswan को पांचों सीट जीतने का भी अनुमान जता रहे हैं। वहीं कुछ खगड़िया और वैशाली को लेकर के भी दावा कर रहे हैं कि इन सीटों पर chirag paswan को नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। पर बता दें कि लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास पांच सीटों पर चुनाव लड़ी और इनमें से hajipur, वैशाली, समस्तीपुर, खगड़िया और जमुई लोकसभा सीट शामिल है। पिछले चुनाव में लोक जनशक्ति पार्टी सात सीटों पर चुनाव लड़ी थी और सातों पर जीत मिली थी। दो हज़ार उन्नीस की अगर बात करें तो दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में hajipur सीट से पशुपति कुमार पारस दो लाख से ज्यादा वोटों के अंतर से जीते थे और हारने वाले यही शिवचंद्र राम थे। यह सीट दिवंगत रामविलास पासवान की थी और उनके बाद यहां से पशुपति कुमार पारस ने कमान संभाल रखी थी। इस बार chirag paswan ने अपना दावा ठोक दिया था। राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन ने chirag paswan को यह सीट दे भी दी। वहीं पशुपति कुमार पारस ने पहले तो विद्रोह किया, लेकिन बाद में अपना समर्थन देने का भी दावा किया।
जमुई लोकसभा सीट की अगर बात करें तो जमुई में अपने जीजाजी अरुण भारती को ये सीट सौंपने के बाद chirag paswan hajipur सीट से चुनावी मैदान में उतरे, ताबड़तोड़ प्रचार प्रसार किया। पीएम मोदी ने भी यहां चुनावी सभा की, जनता से चिराग के पक्ष में वोट देने की भी अपील की। चिराग का मुकाबला राजद के प्रत्याशी शिवचंद्र राम से है। अब तक आए सभी EXIT POLL में chirag paswan के जीतने का अनुमान है। वहीं 4 जून को ये बात स्पष्ट हो जाएगी कि मोदी के हनुमान के खाते में ये सीट आती है या नहीं। देश दुनिया में चर्चित बिहार के hajipur सुरक्षित सीट को लेकर एक बार फिर से तलवारें खिंच गई है। चुनावी उम्मीदवार जो दोनों हैं उनकी चर्चा यहां पर हो रही है और यहां पांचवें चरण में 20 मई को मतदान हुआ, पर एनडीए और महागठबंधन से तय उम्मीदवारों के समर्थकों में चेहरे खिलने लगे हैं, क्योंकि hajipur का चुनावी इतिहास बताता है कि सुरक्षित सीट होने के कारण यहां मुख्य रूप से लड़ाई पासवान और रविदास जाति के बीच होती रही है। दूसरी जातियां यहां तड़का लगाने का काम करती रही हैं और रामविलास पासवान को जब भी यहां शिकस्त मिली तब उन्हें रविदास जाति के उम्मीदवार ने ही पटखनी दी थी। उन्नीस सौ चौरासी पे आते हैं। उन्नीस सौ चौरासी में कांग्रेस के रामरतन हो या फिर 2009 में जेडीयू के रामसुंदर दास हो, पासवान रविदास जाति के उम्मीदवार से ही पराजित हुए हैं। इस बार भी एक और chirag paswan एनडीए के उम्मीदवार हैं और वहीं दूसरी ओर उनका मुकाबला महागठबंधन ने रविदास जाति से ही आने वाले स्थानीय नेता और राज्य के पूर्व मंत्री शिवचंद्र राम से ही था। वहीं 1977 के पूर्व hajipur की सीट कांग्रेस के कब्जे में रही है। 1977 में रामविलास पासवान ने जनता पार्टी की लहर में रिकॉर्ड मतों से यहां पर जीत हासिल की थी। वहीं अगर जानकारों की माने तो जानकार बताते हैं कि पासवान से जब भी सवर्ण मतदाता विमुख हुए हैं उन्हें पराजय का सामना करना पड़ा है। सामाजिक समीकरण के लिहाज से पासवानों की आबादी रविदास जाति से कुछ अधिक है। महागठबंधन के राजद उम्मीदवार शिवचंद्र राम को MY समीकरण और अति पिछड़ों के अलावा अपने स्वजातीय मतदाताओं पर भरोसा है। वहीं आरजेडी ने आसपास की सीटों पर एनडीए की ऐसी घेराबंदी कर ली है जिसका राजनीतिक लाभ hajipur में भी दिख सकता है। chirag paswan के साथ एनडीए की ताकत और एक मजबूत जनाधार है। जेडीयू के साथ होने से पिछड़ा वोट में भी चिराग के समर्थक बड़ी संख्या में सेंधमारी का दावा करते हैं।
मतलब कि इस इलाके में कुर्मी मतदाता भी अच्छी तादाद में है। इनके अलावा सवर्ण मतदाता के साथ ही अति पिछड़ी जाति के सहनी मल्ला मतदाता भी निर्णायक भूमिका में आते रहे हैं। यहाँ यादव और राजपूत मतदाताओं की संख्या करीब करीब बराबर की स्थिति में है। वहीं राघोपुर में यादव मतदाताओं की संख्या सर्वाधिक है। महुआ में यादव और कोयरी मतदाता राजद को ताकत देते रहे हैं। वहीं महनार में सवर्ण में राजपूत मतदाताओं की अधिकता देखी जाती है। hajipur इलाके में सहनी मतदाताओं की भी बड़ी संख्या है। गंगा के कछार से लेकर सराय भगवानपुर महनार में भी सहनी मतदाता अपने वोट की ताकत रखते हैं। वहीं अगर बात की जाए राघोपुर के बिद्दूपुर की, तो वहां से कुछ लोग जो हैं उनका जो कहना है, उनकी जो समस्याएं हैं वो ये है कि hajipur में चवर, जल जमाव और दियारा इलाके में आधारभूत सुविधाओं का अभाव है और इस ओर उम्मीदवार कभी ध्यान नहीं देते हैं। उनके मुताबिक यहाँ कानून व्यवस्था भी बड़ी समस्या है। हाजीपुर लोकसभा चुनाव को लेकर पूर्व केंद्रीय मंत्री और मौजूदा सांसद पशुपति कुमार पारस भी एक प्रमुख फैक्टर हैं। पारस को भले ही इस बार टिकट ना मिला हो, पर उन्होंने एनडीए उम्मीदवारों के पक्ष में प्रचार करने का भी ऐलान किया। वहीं पारस खुद इस बार hajipur से चुनाव लड़ना चाहते थे, इसके लिए उन्होंने अंतिम क्षणों तक आ, कोशिश की और उनकी लाख कोशिशों के बावजूद एनडीए से chirag paswan को न सिर्फ hajipur की सीट मिली बल्कि चार और सीटों पर समझौता भी हुआ। अब देखने वाली बात है कि पशुपति कुमार पारस के एनडीए के साथ रहने की घोषणा के बावजूद समर्थकों का रुख क्या रहा है और वहीं hajipur सुरक्षित लोकसभा सीट के तहत छह विधानसभा की सीटें आती हैं और इनमें hajipur लालगंज पर बीजेपी का कब्जा है। बाकी राघोपुर, महुआ, महनार में आरजेडी के विधायक हैं। राजा पाकर सुरक्षित विधानसभा सीट पर कांग्रेस की प्रतिमा दास विधायक हैं। वहीं अब आपको जरा बता दें कि 1977 से जब से रामविलास पासवान यहां सांसद रहे हैं, उसके बाद यहां पर किन-किन लोगों का कब्जा रहा है। तो देखिए 1977 की अगर बात की जाए तो रामविलास पासवान खुद जनता पार्टी से थे। वहीं 1980 में भी रामविलास पासवान थे। वहीं उन्नीस सौ चौरासी की बात की जाए तो रामरतन राम यहां से कांग्रेस से सांसद बने। वहीं 2014 में एक बार फिर रामविलास पासवान लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास से यहां पर एक बार फिर अपनी सीट को कायम रखते हैं। वहीं रामविलास पासवान जी की मृत्यु के बाद 2019 में पशुपति कुमार पारस यहां से सांसद बनते हैं। तो ये पूरा जो समीकरण था इस सीट का वो हमने आपसे साझा किया है। जहां तक एग्जिट पोल्स की अगर बात की जाए, अन्य चैनलों की बात की जाए या फिर जो आकलन किया जा रहा है उसके हिसाब से अगर बात की जाए तो यहाँ पर chirag paswan की जीत जो है वो सुनिश्चित नजर आ रही है। darsh news में फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए। धन्यवाद।